इसके बाद ये फैसला सामने आया कि 1563 छात्र जिन्हें ग्रेसमाक दिये गए थे उनकी परीक्षा को फिर से कराय जाएगा ये बताया गया कि 1563 छात्र की परीक्षा होगी 30 जून के पहले पहले उनके नतीजे आ जाएंगे और फिर वो काउंसिलिंग में शामिल होगे लेकरिन सब के भी सवाल कई खड़े हो रहे हैं हो सकता है आप भी है सोच रहे हो कि वो 1563 छात्र कौन है दोबारा परीक्षा उनकी कब हो नहीं है वो तारीख कौन सी है क्या सारे बच्चे जो हैं उन्हें दोबारा एक्जाम देना पड़ेगा यह जो सारे सवाल आपके मन में चल रहे हैं उसका हम जवाब देने की कोशिश करते हैं पांच बड़े सवाल जिसका जवाब लोकल 18 की टीम आपको देने वाली है और उसमें जो सबसे पहला सवाल फिलाल बच्चों के मन के उनके अभिबावकों के मन में चल रहा है वो ये है, सभी को क्या दुबारा नीट की परिक्षा देनी होगी? जवाब इसका है नहीं, 1563 छात्र थे चुकी कोट गए थे और बहा जाकर उन्होंने अर्जी लगाई थी कि परिक्षार्फी थे, ज़तने अंक उनने मिले है, उनके जजस के तस रहने वाले हैं मात्र 1563 छात्र उनी का रीग्जाम होगा जिरोंने ये क्लेम किया था कोट में अंदर जाकर बाकाइदा कि उन्हें exam में कम समय मिला है और Grace Mark उन्हें दिया जाना चाहिए सर्फ वही बच्चे हैं जिन्हें दुबारा exam देना होगा बाकी के परिडाम का कोई परभाब नहीं पढ़ने बाला है उन्हें न exam दिया जाएगा न उनके नंबर बत ले जाएगे अब दूसरा बड़ा सवाल, दुबारा कब होगी नीट यूजी की परीक्षा, तो दुबारा 1563 चात्र जिनकी परीक्षा होनी है, उसकी तारीख है 23 जून 2024, इन 1563 चात्रों को 23 जून को दुबारा एक्जामनेशन सेंटर जाकर और वहां परीक्षा देनी हो, अब तीसरा लेकिन यह बतायागा है कि 30 जून के पहले पहले रिजल्ट आ जाएगा, मतब 23 जून को एक्जाम होगा और 30 जून के पहले रिजल्ट आने की बाद NTA की तरफ से कही जा रही है, अब चौथा बड़ा सवाल, कब होगी नीट यूजी की काउंसलिंग, देखे 23 जून को परी मतलब अब ही आप इतना मोटा मोटी समझ लेजे कि 30 जून तक तो काउंसलिंग शुरू नहीं होनी है, जब रिजामिनेशन वाले बच्चों का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद काउंसलिंग की तारीख का एलान किया जाएगा और उसमें आपको शाविल होना है आखरी बड़ा सवाल कि क्या ग्रेसमार्क पाने वाले परीक्षार्थियों के लिए दुबारा परीक्षा देना अनिबारे होगा, जबाब है नहीं, ये वैकल्पिक है, 1563 अगर चाहें तो वो दुबारा एक्जाम दे सकते हैं, अगर नहीं चाहें तो दुबारा परीक्ष परीक्षा नहीं देने होगी, लेकिन जो ग्रेसमार्क उन्हें दिया गया है, वो अब खत्म हो जाएगा, अगर एक्जाम में उधारन के तौर पर आपको बतारी हूं कि पांच अंख आपको ग्रेसमार्क के तौर पर मिले हैं, तो अब अगर आप दुबारा एक्जाम नही कि जो ग्रेसमार्क हैं, अब वो काउंट नहीं होगे, तो इस तरह सी ये पांच बड़े सवाल जो आपके मन में उठ रहे हूंगे आज के फैसले के बाद, उसका जवाब हमने आपको दिया, अब अगली सुनवाई इस पूरे मामले की 8 जुलाई को होनी है, और उस वक्त हम देखेंगे कि कोट के अंदर क्या जिरह होती है और उसके उपर अदालत का क्या पैसला आता है?